अभी India में जब हम देखते हैं सबसे बड़ी एक कंपनी जो कि वॉलेट के लिए और उसके साथ upi के लिए फादर ऑफ ऑल upi बोला जाता है, वो है Paytm. और उसके ऊपर जब RBI का गाइडलाइंस आता है तो काफ़ी सारे न्यूज़ आई आपके सामने। तो इसमें रिसेंट में अब क्या होने वाला है आफ्टर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी, इसके लिए जो, जो हमें झलक मिली है रिजर्व बैंक ऑफ India के द्वारा, और उसके साथ क्या है कहना यहाँ पे आशीष ग्रोवर का, एंड then हम जानेंगे vijayshekharsharma के बारे में जिन्होंने इनक्रेडिबली अपने आप को उठाया और कैसे fall and rise of Paytm देखेंगे हम, और क्या ये रियली में राइज हो सकता है आफ्टर ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी। तो ये एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है जिसे हम यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग मिले Paytm से रिलेटेड अभी तक जो न्यूज हुई है उसके साथ यहाँ पे आगे भी क्या हो सकता है। तो यहाँ पे जब आप देखते हो तो अभी सेंटर ने एक न्यू गाइडलाइंस के थ्रू फिर से एग्जामिन करने वाली है चाइनीज फर्म aant group का, और ये aant group बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है because ये China स्पॉन्सर्ड है। अब China से रिलेटेड जो भी कंपनी होती है उसमें India बहुत पहले से बहुत ही असर्टिव एंड स्ट्रॉन्ग एक्शन लेता आ रहा है, इसलिए हमें ये जानना होगा राइट वे में कि यहाँ पे aant group के साथ जो alibaba एक और कंपनी है, जिन दो कंपनी ने मेजरली इन्वेस्ट किया हुआ था Paytm में 49% ऑफ स्टेक के साथ, और तीसरा इसमें दिखता है आपको सॉफ्ट बैंक। तो यहाँ पे Alibaba एंड सॉफ्ट बैंक ने अपने शेयर्स तो बेच दिए हैं, लेकिन aant group अभी तक बना हुआ था, और इससे रेगुलेटेड जो जानकारी है वो हमें जानना होगा because उन्होंने डिटेल नहीं दिया था कि आफ्टर ऑल Paytm के साथ कैसे वो मर्जर करके काम कर रहे हैं। और then major question आता है डाटा लोकलाइजेशन का। जब आप डाटा लोकलाइजेशन का देखते हो ना, तो हमने इसीलिए यूरोपियन लॉ को भी नहीं माना था कि आप जब फेसबुक या फिर कोई भी एंटिटी हो, अगर आप डाटा जनरेट कर रहे हो India में, तो आपको उसका एक सब ग्रुप बनाना होगा जो कि इंडियन गवर्नमेंट को वो सारे के सारा डाटा देंगे, ना कि आप बाहर स्टोर करोगे। तो ये एस श्री कृष्णा जो कमेटी आई थी उन्होंने इसे क्लियरली बोला था, इसीलिए हम यहाँ पे जब Paytm को देखते हैं तो उन्होंने इन गाइडलाइंस को फॉलो नहीं किया था। ये तो हो गई मेजर चीज़ें जो अभी चल रही है Paytm में, लेकिन इसके साथ जब आप शेखर शर्मा को देखोगे ना, तो उन्होंने क्या कोशिश की है ना कि अपने आप को जो अलग एंटरप्रेन्योर्स हैं उनके साथ मिक्सअप करके एक बहुत बड़ा न्यूज लाने की। अब मैं ऐसा बोल क्यों रहा हूँ, because यहाँ पे आशीष ग्रोवर आपको बहुत ही वोकल दिख रहे होंगे इन दिनों, और उसका कारण है उन्होंने डायरेक्टली ये बोलना शुरू किया है कि भारत पे, जिसमें उन्होंने एज ए फाउंडर काम किया हुआ था, अगर उसका फादर बोला जाए ना भारत पे का, that is Paytm, because Paytm ने सबसे पहले वॉलेट्स के साथ upi को स्टार्ट किया है, इसलिए Paytm को एक इकोसिस्टम राइट वे में देना जरूरी है ताकि वो सही से आगे बढ़ सके। और उनका एक्सट्रीम कमेंट तो सुनने लायक है। पहले उन्होंने RBI को दोगलापंती बोला उनका, जब उन्होंने Paytm के लिए रेगुलेटरी नोटिस जारी की ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी का, और उसके साथ अभी जो उन्होंने रिसेंट के इंटरव्यू में बोला है कि एक 60 साल का आदमी जो कि RBI के गवर्नर श्रीकांता दास हैं, वो कैसे 40 साल के एक बंधन जो कि यूनिकॉर्न चला रहा है, खुद का एक बड़ा सा बिजनेस खड़ा किया हुआ है, मोर देन 40,000 करोड़ का, 635 बिलियंस उसको पीपल यूज कर रहे हैं, इतने बड़े बैंक को क्यों बंद कर रहा है जो कि एक अपने आप में एक यूनिफॉर्मिटी है India के लिए, India को आगे बढ़ाने के लिए।
तो इनका ये क्वेश्चन जायज़ तो बनता है, लेकिन उन्होंने उसके साथ दूसरी बात भी बहुत इंपॉर्टेंट बोल दी और वो क्वेश्चन उन्होंने खड़ा किया कि जब भी कोई यूनिकॉर्न 20 बिलियन के मार्क को रीच करता है तो ऐसा क्यों है कि उसे फॉल करना है। यहाँ पे उन्होंने बायजूस के साथ यहाँ पे Paytm को भी क्लब किया है और तब बोली है ये बात। तो इन सारी चीज़ों के साथ हमें थोड़ा आगे बढ़ के ये देखना पड़ेगा कि एक्चुअली में Paytm है क्या। देखिए Paytm हम सबने देखा कि one nine communication के थ्रू ऑलरेडी अभी जो खुद को रन कर रहा है उसके वजह से उसमें जो रेगुलेटरी नोटिस जारी हुए उसके कारण तो मैंने आपको बता दिए। और यहाँ पे Paytm ने अपने आप को एज ए स्टेप इंप्रूव किया है और ये बोला है कि वो थर्ड पार्टी के साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं, जिसमें हो सकता है कि आपको एच या फिर कोई और बैंक भी दिखे। लेकिन यहाँ पे जब वो थर्ड पार्टी के साथ कोलैबोरेट करेंगे तो क्या आप सोच रहे हो कि हम सेम वे से Paytm बैंक को यूज कर पाएंगे? नहीं, अगर ऐसा होता है तो हम Paytm बैंक को यूज नहीं कर पाएंगे। हम सिर्फ और सिर्फ Paytm वॉलेट को यूज कर सकते हैं, like PhonePe and Google Pay जैसे आप कॉमनली यूज करते हो, उतनी वाइड वेराइटी की सर्विसेज आपको नहीं मिलेगी। और यही कारण है कि Paytm बार बार अपने मोबाइल्स में आप यहाँ पे क्लियरली देख पा रहे हो, उन्होंने लिखा हुआ है कि Paytm is working and will work always. इसका सीधा सा मतलब है कि वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि Paytm कंटिन्यूसली चालू रहे, वो रुके ना। और इस चीज़ को करने के लिए उन्होंने हर एक जो दाव पेच होता है ना, साम दाम दंड भेदभाव, हर एक चीज़ का यूज कर रहे हैं। और इसका रिजल्ट हमें ऑफकोर्स ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी के बाद ही दिखेगा। लेकिन Paytm का यहाँ पे इसके बाद अगर आप ट्रांजेक्शन्स का देखो तो वो बहुत ही ज़्यादा डिक्लाइन हो चुके थे और उसकी वजह से ये देखा जा रहा था कि मोर देन 68% जो किराना शॉप है, that means जो लोकल मर्चेंट्स हैं, उन्होंने Paytm को as a major payment source लेना बंद कर दिया था, जिसके वजह से आपको राइज दिखा होगा फोन पे में, गूगल पे में और अदर सर्विसेज में जो कि ऑलरेडी अभी बूम पे है और नियरली 10 टू 20% का राइज गया उनका, जिसके वजह से आप सोच सकते हो यहाँ पे फायदा किनको हो रहा है जो मेजर बड़ी बैंक्स हैं। और यही कारण है कि जब आप देखते हो कि एक्चुअली में Paytm को जब उन्होंने 2021 में सबसे पहला आईपीओ लाए थे, उसके बाद ही उनके ऊपर RBI के गवर्नर ने बार बार नोटिस डाला था। और ये इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग होता है जिसमें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स के थ्रू किसी भी कंपनी के पास पैसे आते हैं और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में आपको पता है इसमें 100% FDI कर दिया गया है। लेकिन यहाँ पे vijayshekharsharma ने ऑलरेडी उसको जो है ना 49% तक ही सेल किया था और 51% अपने पास रखा, जिसके वजह से Paytm की जो मेजर इनकम है उनके तक आते रहे और उनकी सोवरेनिटी बने रहे। बिकॉज आप सबको पता होना चाहिए जब भी किसी कंपनी में 50%, 51% से ज़्यादा कोई अदर कंपनी स्टेक ले लेती है तो that means अब उसका जो बोर्ड मेंबर्स होंगे ना, मेजर डिसीजन मेकिंग वही लेंगे। लेकिन यहाँ पे ना एक ट्विस्ट है आपको देखिए, अभी हम सबने देखा कि Paytm या फिर किसी भी upi ऐप को ले लो, ऑल ओवर वर्ल्ड में ग्लोबल हो रहा है। रिसेंट में आपने देखा मोर देन 30 कंट्री उसको ऑपरेट कर रही हैं और इसीलिए वर्ल्ड में इतना बड़ा पेंडोरा बॉक्स खुलने के बाद, इनकम अपॉर्चुनिटी खुलने के बाद, जिससे इंडियंस कहीं भी आसानी से पेमेंट कर सकते हो, उसके बाद इतनी बड़ी कंपनी के ऊपर ऐसा रेगुलेटरी नोटिस आता क्यों है? और यही वो क्वेश्चन है जो कि India के यूनिकॉर्न, that means जो न्यूली अपने आप को एंटरप्रेन्योर्स बोलते हैं, राइज कर रहे हैं, वो क्वेश्चन राइज कर रहे हैं कि आखिरकार इस तरह की हैवी पेनल्टीज के साथ क्यों आना पड़ा।
तो यहाँ पे जब आप देखते हो थर्टी कंट्रीज ही नहीं, रिसेंट में अप्रैल टावर के पास नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया upi को, जिससे एक वर्ल्ड टच मिलता है Paytm सॉरी upi को, और upi जिसके वजह से unified payment interface all over world में एक ग्लोबल पेमेंट सिस्टम बन चुकी है, जो कि India का एक यूनिक इन्वेंशन है और उसका मदर फादर जो बोलो आप, जो भी बोलना चाहते हो, वो है Paytm. और Paytm के ऊपर अगर इस तरह का पेनल्टी आता है तो जो अदर कंपनीज हैं जो कि अभी रिसेंट में राइज हो रही हैं, क्या वो और खुद को राइज करने का सोचेंगे? और इसी कारण से India में upi लॉन्चेस का जो फ्रांस का न्यूज आया था उसको भी क्लब किया गया यहाँ पे, और Paytm ये दिखाना चाह रहा है कि हम क्या कर सकते हैं और हमें रोकने की कोशिश की जा रही है। और यहाँ पे जो हम देखते हैं रोकने की कोशिश, तो यहाँ पे हमें एक चीज़ और जान लेना चाहिए। देखिए Paytm को अगर आप पूरे के पूरे India में देखो ना तो सबसे ज़्यादा यूज करने वाले हैं, साथ में ज़्यादा से ज़्यादा मर्चेंट मिलेंगे आपको और काफ़ी लो कॉस्ट पे आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। इवेंचुअली आप जब शॉपकीपर्स को आप पेमेंट करते हो तो आपको कोई पैसे भी नहीं देने पड़ते हैं, ना ही शॉपकीपर का कोई पैसा लगता है, तो इससे टू वे बेनिफिट होता है। लेकिन यहाँ पे जब आप Paytm को देखोगे टू थाउजेंड सेवनटीन में आपको ले ले जाना चाहता हूं मैं, जब RBI ने पांच बार 2017 से लेकर के अभी तक गाइडलाइंस जारी कर चुके हैं और इन गाइडलाइंस के बाद भी Paytm ने उनको फॉलो नहीं किया। तो यहाँ पे वो गाइडलाइंस था क्या? देखिए सबसे पहला था कि आपके जो इन्वेस्टर्स हैं उन इन्वेस्टर्स की जिम्मेदारी बनती है कि आप उनको बोलोगे कि वो सारा का सारा डिटेल आपको दें और ना कि वो India में डाटा लोकलाइजेशन ही करें। इनफैक्ट आप जो मेजर डिसीजन ले रहे हो, कस्टमर से डाटा जनरेट कर रहे हो, वो कहाँ जा रहा है। अब इस चीज़ को आपको एस श्रीकांता कमेटी के रिपोर्ट से मैं थोड़ा क्लियरली समझाना चाहता हूं। देखिए डाटा लोकलाइजेशन का मतलब ये होता है कि अभी आप जानते हो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का वर्ल्ड है और मशीन लर्निंग का, और मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू आप जब पेमेंट करते हो तो आप एक इंसान पॉकेट एक्सपेंडिचर कितना कर सकता है ये क्लियरली Paytm को पता चलता है। बिकॉज जब आपने किसी भी ऐप को डाउनलोड किया होगा तो आपसे पूछता होगा कॉन्टैक्ट्स का, फोन के सारे के सारे डिटेल्स का, और उन डिटेल्स का वो करता क्या है, उन डिटेल्स को यूज करता है खुद के प्रोडक्ट को बेचने के लिए, और उन डाटाज को भी वो बेच सकता है। और इसी चीज के ऊपर RBI ने कंसर्न दिखाया था, बिकॉज China में एक लॉ है और China का लॉ क्लियरली बोलता है, Alibaba जैसे कंपनी, जैक मा जो कि उसके ऑनर है, उनके बारे में आपने सुना होगा, वो नियरली डेढ़ से दो साल तक नज़रबंद थे। उसका कारण सिर्फ यही था, उन्हें यह बोला गया कि आपके पास जितना भी डाटा है आपको देना पड़ेगा, बिकॉज ये China का लॉ है। और China के इस लॉ के वजह से ना हर एक कंपनी जो कि China में है उसे वो सारा का सारा डाटा देना पड़ता है। और इसीलिए फॉरेन जितने भी कंट्रीज हैं ऑल ओवर वर्ल्ड के, China को छोड़ करके, वो सब कंसर्न में है कि अगर चाइनीज कंपनी हमारे यहाँ इन्वेस्ट कर रही है तो वो डाटा जनरेट करके खुद के लिए एक इंफॉर्मेशन क्रिएट करेगी, जिससे स्ट्रेटजिक लूप होल बनता है India जैसी कंट्री को जब वो यहाँ पे ऑपरेट करते हैं। और यही कारण था कि फाइव जी को India में हवाई के थ्रू नहीं लाया गया, हमने दूसरे कंपनीज को रीच किया है ताकि हम एक स्ट्रेटजिक पोजीशन में रहें, हमारे यहाँ की इंफॉर्मेशन China तक ना जा पाए। तो इसी चीज़ को रोकने के लिए ना अभी RBI ने ये गाइडलाइंस डाला था। तो यहाँ पे आपको ये क्लियरिटी समझ में आ गया कि RBI ऐसा कर के रहा है। इसीलिए जब आप ब्लेम ग्लेम की बात करो ना तो मैं चाहता हूं आप बेम मत करो। इसीलिए आपने कुछ टाइम पहले देखा होगा बाईजी के ऊपर भी हैवी पेनल्टी गिरी थी, जिसकी वजह से ह्यूज जॉब लॉस हुआ और अल्टीमेटली बाईजू फिर से खड़ा होने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे ये बोलना कि इंडियन इकोसिस्टम जो है फाइनेंशियल सिस्टम का, वो एक तरह से डैमेज कर रहा है हमारी कंट्री को, ये बिल्कुल भी कहना गलत होगा। अगर आप रेगुलेटरी गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करते हो तो आपको हैवी पेनल्टी झेलना पड़ सकता है। और यही कारण है कि Paytm जो कि 628 मिलियन एक्टिव वॉलेट्स के साथ है, दैट मीन 628 मिलियन लोग डेली पेमेंट्स उस पर कर सकते हैं। और 2022 से 2023 तक का अगर डाटा देखो तो 82 मिलियन मंथली ट्रांजैक्शंस हैं। ये किसी भी बैंक से अगर आप कंपेयर करो तो बहुत ही ज़्यादा है, 3 टाइम्स मोर है। और उसके साथ देखते हो आप जुलाई अगस्त में 2023 में एवरेज मंथली जो है वो 94 मिलियन तक रीच कर गया था। दैट मीन्स ये 100 मिलियन रीच करने वाला था। और यहाँ पे इन सारी चीज़ों के साथ 2022 के डाटा से ये जंप किया हुआ था। लेकिन यहाँ पे इसके इस गाइडलाइन के बाद अब जो Paytm के लोग हैं, दैट मीन्स जो वहाँ पे काम कर रहे हैं 15,665 पीपल, उनका जॉब खतरे में पड़ा हुआ है, जो कि 52% जिसमें वुमेन्स हैं। तो Paytm एक ऐसी कंपनी भी है जो कि ज़्यादा से ज़्यादा वुमेन्स को जॉब देती है और यहाँ पे 48% आपको मेन काम करते हुए दिखेंगे। तो Paytm की जो फाइनेंशियल सर्विसेज हैं वो स्पेशलाइज्ड है मोबाइल पेमेंट्स के लिए, और मोबाइल आप सबको पता है अभी हर एक इंसान के पास है India में, जिसके वजह से हर एक चीज़ का बूम जो है मोबाइल टेक्नोलॉजी के थ्रू आप देख रहे होगे। और ये लीडिंग करता है इंश्योरेंस में, कॉमर्स में, आप कहीं भी किसी भी जगह चले जाओ, अभी अगर आप Paytm रखे हुए हो तो आप आसानी से उन चीज़ों का पेमेंट कर सकते हो। आपको अगर ट्यूशन फीस देना हो या फिर आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना हो तो वो सारी सर्विसेज हैं यहाँ पे। इवन गोल्ड लोन के लिए या फिर अगर आप गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हो, उन सारी सर्विसेज को Paytm आपको प्रदान करेगा। लेकिन यहाँ पे ना अब मैं आपको थोड़ा सा स्टोरी बताना चाहता हूँ। Vijay Shekhar Sharma, tycoon of UPI, father of UPI in fact said by Ashish Grover. और आशीष ग्रोवर ने जब ये बात बोली ना तो इसमें क्रेडिबिलिटी है। देखिए, एक 15 साल का बच्चा जो इंग्लिश नहीं बोल पाता था वो दिल्ली आया। मैं बात कर रहा हूँ विजय शेखर शर्मा की। और दिल्ली आने के बाद उन्होंने खुद को इस्टेब्लिश किया और अपने आप को एजुकेट किया। एजुकेट करने के बाद उन्होंने किसी कंपनी को ज्वाइन नहीं किया, उन्होंने दो कंपनीज में इन्वेस्टमेंट की अपने खुद के खड़ा करके, और उससे बहुत ही हैवी दाम में बेचा। लेकिन इन सब की शुरुआत होती है 8 लाख के लोन से। जो 8 लाख का उन्होंने लोन लिया, उसको लेने के बाद दो कंपनी खरीदी और तीसरी कंपनी आप देखते हो one 97 communication. और ये one 97 जो पेरेंट कंपनी है Paytm की, उसी से actually wallet and Paytm bank आया हुआ है। अब ये one 97 जो है ना वो धीरे धीरे बड़ी होनी शुरू हुई। 2011 में इसे सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया गया। 2013 में वॉलेट आ गई। वॉलेट आने के बाद आप मूवी एंड टिकट्स के लिए सारी चीज़ें खरीद सकते थे। देन आता है इसका मेन पेमेंट बैंक का, जो कि 2014 में आता है। और ये सारी चीज़ें चल रही थी में उसके बाद RBI ने पहली गाइडलाइन बोली कि भैया संभल जाओ और हमें अपने सारे डिटेल्स सही तरीके से दो जो कि बाकी के बैंक करती हैं। देखिए अब इन सारी चीज़ों में अगर आप सोच रहे होगे कि Paytm क्यों नहीं कर रहा था ऐसा, देखिए ये एक इमर्जिंग मार्केट है और न्यूली पेमेंट सिस्टम का ये उठ ही रहा था। तो अगर आप उस टाइम का न्यूज पढ़ते होगे तो आपको ये डिटेल में पता चल रहा होगा कि जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है उनके लिए कितना बड़ा स्ट्रगल का टाइम रहा होगा कि सारे के सारे डाटा को देना, बड़े बैंक HDFC, SBI जैसे बैंक्स के साथ कंपीट करते हुए खुद को स्टैब्लिश करना। एंड देन आता है 2021 का टाइम जिसमें मैंने आपको क्लियरली बताया स्टॉक मार्केट में Paytm ने खुद को इन्वेस्ट किया, जिसकी वजह से इनके जो इन्वेस्टर थे वो काफ़ी खुश हुए, बिकॉज यहाँ पे काफ़ी कुछ चल रहा था। जैसे कि मैंने आपको वाइड वेराइटी ऑफ सर्विसेज बताया, फास्टैग बताया, सैलरी दी जा रही है Paytm के थ्रू। तो इन सारी चीज़ों के होने के वजह से Paytm में ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आने लगे और शेयर मार्केट के खुलते ही Ant Group, Alibaba and SoftBank ने मेजरली इन्वेस्ट किया इसमें और 51% स्टेक के साथ vijayshekharsharma ने अपने आप को उठाना शुरू किया। लेकिन यहीं से जस्ट एक महीने बाद RBI ने गाइडलाइन दिया और उसे फॉलो नहीं कर पाए वो, और जिसका नतीजा आपको ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी को दिख रहा है। तो इस तरह से ये rise and fall of Paytm को मैंने आपको अगर सही से डिलीवर किया हो तो मुझे बताइएगा जरूर कमेंट बॉक्स में। और इस वीडियो से हमें एक जानकारी जरूर मिलती है कि अभी जो एक इंफॉर्मेशन फैल रही है ना, इसे मैं मिस इन्फॉर्मेशन भी बोलना चाहूँगा कि India में यूनिकॉर्न्स को राइज होने नहीं दिया जाता है, ये गलत है। बिकॉज जो मैंने आपको स्टार्टिंग में न्यूज़ दिखाई उसका सीधा सीधा ये मतलब बनता है ना कि एक्चुअली में India में सेंटर एग्जामिन कर रहा है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को, अगर वो सही होता है तो उनके ऊपर अगर कोई एलिगेशन नहीं निकलते हैं तो Paytm को फिर से यहाँ से कंटिन्यूसली यूज करने के लिए दिया जाएगा। और India ही एक ऐसी डेमोक्रेसी है जहां पे आप फ्रूटफुली इन चीज़ों को आगे बढ़ा सकते हो। और यही कारण है कि हमारी economy सिर्फ ग्रोथ ही नहीं कर रही है, इनफैक्ट हमने काफ़ी कुछ लाया हुआ है। तो यहाँ पे मैं चाहता हूँ आप ब्लेम ना करें ना ही Paytm को ना ही RBI को, जस्ट टॉपिक को समझें कि हो क्या रहा है। और अगर आप इस तरह का कोई भी मेजर काम लाइफ में करना चाहते हो तो खुद को सही से स्टैब्लिश करके आगे में किसी भी लूप होल में ना फंसे। और हम सभी को इस बात से एक और जानकारी जरूर मिल चुकी हुई है कि कानून के हाथ सच में लंबे जा रहे हैं, तो उन्हें हमें कैसे समझना है और खुद को सही तरीके से कैसे स्टैब्लिश करना है, ये आई थिंक मैंने आप तक क्लियर रखा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए thank you for watching, keep striving for knowledge.